भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान ने अपने मून मिशन चंद्रयान थ्री के तहत बड़ी सफलता हासिल की है। इसरो के अनुसार चंद्रयान थ्री मिशन के लिए प्रक्षेपण यान के C E twenty क्रायोजेनिक इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, जिसके बाद से देश भर में चंद्रयान मिशन को लेकर हलचल तेज हो गई है। दरअसल इस साल के शुरुआत में पहले चंद्रयान थ्री का लैंडर और अब C E twenty क्रायोजेनिक इंजन का फ्लाइट एक्सेप्टेंस हॉट टेस्ट का सफलतापूर्वक पूरा होने से उम्मीदें बढ़ गई हैं। ऐसे में अब लोगों के मन में सवाल है कि क्या चंद्रयान थ्री मिशन को इस साल लॉन्च किया जाएगा। वहीं एक्सपर्ट इस बात की उम्मीद जता रहे हैं कि जिस तरह से एक के बाद एक टेस्ट के दौरान कामयाबी मिल रही है, उसके बाद संभव है कि छह से आठ महीने में हम महत्वपूर्ण पड़ाव पर पहुंच जाएंगे। हालांकि इसरो की तरफ से अभी कुछ साफ तौर पर नहीं कहा गया है। वहीं इसरो के अधिकारियों ने बताया कि चौबीस फरवरी को तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में इसरो प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स की हाई एल्टीट्यूड टेस्ट फैसिलिटी में पच्चीस सेकेंड की नियोजित अवधि के लिए फ्लाइट एक्सेप्टेंस हीट परीक्षण किया गया था। इसरो ने मंगलवार को बताया कि C E twenty क्रायोजेनिक इंजन का फ्लाइट एक्सेप्टेंस टेस्ट सफल रहा। वहीं सोमवार को अंतरिक्ष एजेंसी की ओर से जारी बयान में कहा गया कि परीक्षण के दौरान सभी पैरामीटर संतोषजनक पाए गए। ऐसे में क्रायोजेनिक इंजन को पूरी तरह से एकीकृत उड़ान के लिए प्रोपेलेंट टैंक, स्टेज स्ट्रक्चर और संबंधित द्रव लाइनों के साथ एकीकृत किया जाएगा। ये इंजन प्रक्षेपण यान के क्रायोजेनिक ऊपरी चरण को ताकत देगा। ये इंजन चंद्रयान थ्री मिशन के लिए काफी अहम है। खास बात यह है कि ये engine L V M three M three वाहन के लिए इंटीग्रेट किए जा रहे सी ट्वेंटी फाइव उड़ान चरण में असेंबल किया जाएगा। अब हम आपको बताते हैं कि फ्लाइट एक्सेप्टेंस हॉट टेस्ट क्या होता है। दरअसल फ्लाइट एक्सेप्टेंस हॉट टेस्ट का मुख्य उद्देश्य फ्लाइट ऑपरेशन के लिए हार्डवेयर में सही तरीके से काम करने की पुष्टि करना होता है। इसके अलावा सब सिस्टम की परफॉर्मेंस को भी परखा जाता है। साथ ही फ्लाइट ऑपरेशन उड़ान संचालन के लिए मिशन आवश्यकताओं के मापदंडों को पूरा करने के लिए इंजन को ट्यून करना होता है। इसके बाद टेस्ट डेटा का एनालिसिस किया जाता है। इसमें इंजन सिस्टम के प्रदर्शन के बारे में पता चलता है। बता दें कि इससे पहले इसरो ने चंद्रयान थ्री के लैंडर का सफल परीक्षण किया था। इसरो ने कहा था कि उपग्रह मिशन के लिए E M I E M C परीक्षण अंतरिक्ष के वातावरण में उपग्रह प्रणाली की कार्यक्षमता और उपेक्षित विद्युत चुंबकीय स्तरों के साथ उसकी संगतता सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है। अंतरिक्ष एजेंसी ने कहा था कि ये परीक्षण उपग्रह के निर्माण की दिशा में एक बड़ा मील का पत्थर है। आपको बता दें कि चंद्रयान थ्री भारत का तीसरा चंद्र अभियान है। इसका मकसद चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित लैंडिंग और रोवर द्वारा नमूने जुटाने की क्षमता प्रदर्शित करना है। इसरो इसे जून में प्रक्षेपित करने की योजना बना रहा है। चंद्रयान थ्री को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री के जरिए चंद्रमा की ओर रवाना किया जाएगा। Video desk Amar Ujala dot com.
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।